हेलो व्यूअर्स, मैं हूं sartaz sir और आप देख रहे हैं sartaz sir की क्लास। भाई बचपने में ये साइंस या आर्ट्स ने और जवानी में ये since या For ने तब मत्था खराब कर रखा है ना, समझ में नहीं आता कब क्या लेना और कहां क्या लगाना है। बट डोंट वरी, आज इस वीडियो में मैं आपकी since या For की प्रॉब्लम को जिंदगी भर के लिए खत्म कर दूंगा। आज के बाद आपको इस टॉपिक पर कोई और वीडियो देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। अब इस वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा। आगे बढ़ने से पहले चैनल को subscribe कर लीजिए, सब्सक्रिप्शन बटन पर में एक बेल आइकन होगा उसको दबा दीजिए ताकि रोज आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिल जाए। तो चलेगा शुरुआत करते हैं इस वीडियो की और सीखते हैं since और For का सही इस्तेमाल। भाई सबसे पहले मैं आपको इन दोनों की हिंदी बता देता हूं। देखो since और For दोनों का हिंदी में मतलब होता है से, और दोनों को ही हमेशा टाइम से पहले इस्तेमाल किया जाता है, यानी टाइम आएगा तो उससे पहले since और For का यूज होगा। अब वैसे तो For का मतलब के लिए भी होता है, जैसे पापा के लिए For फादर, मम्मी के लिए For मदर, तुम्हारे लिए For यू, लेकिन वो जब ही होता है जब उसके बाद टाइम ना आ रहा हो, कुछ और आ रहा हो, और टाइम आएगा तो since और For दोनों का मतलब होता है से। अब इन दोनों को अलग अलग कर लेते हैं, कहां पर since लगेगा कहां पर For लगेगा पता चल जाएगा। तो मैं आपको ये नहीं बताऊंगा period of time, period of time, लीरियड ऑफ टाइम। भाई हम लोगों को ये ग्रामेटिकल भाषा समझ में नहीं आती, हम तो सरकारी स्कूल से पढ़े हुए बच्चे हैं, तो मैं आपको बिल्कुल देसी भाषा में समझाता हूं। देखो भाई, अगर पक्का समय आए तो उससे पहले हमेशा since लगेगा, और अगर कच्चा समय आए उससे पहले हमेशा For लगेगा। अब पहले मैं आपको ये कच्चा पक्का बता देता हूं, किसे कच्चा समय बोलते हैं, किसे पक्का समय बोलते हैं। उसके बाद बस कुछ एग्जांपल्स दूंगा और उन एग्जांपल्स को देखकर तो सलमान खान के होने वाले बच्चों को भी ये टॉपिक याद हो जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं पक्के समय की, क्या होता है ये पक्का समय। तो भाई देखो यहां पर अब आपको एक घड़ी दिखाई दे रही होगी। अब इस घड़ी में जितने भी नंबर है ना, असल में वो नंबर एक नाम है हर एक टाइम का। दो बजे, तीन बजे, चार बजे, पांच बजे, साढ़े चार, पौने पांच, सवा पांच, जो भी इस घड़ी के अंदर बजते हैं। इसके बाद आप एक कैलेंडर देख रहे होंगे। अब इस कैलेंडर में भी जितनी भी चीजें हैं वो भी हर एक टाइम का अपना एक नाम है। जैसे साल का नाम 1990, 2019, 1950 या फिर कुछ और। महीने का नाम जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, या फिर दिन का नाम सोमवार, मंगलवार, सुबह, दोपहर, शाम, और तारीख एक, दो, तीन, चार। तो ये सब नाम है। इसके अलावा हमारी दशाएं होती हैं, बचपना होता है, जवानी होती है, बुढ़ापा होता है, तो ये सारी चीजें टाइम है और इन सब टाइमों के अपने अलग एक स्पेशल नाम है।
बस जिस टाइम का नाम हो वो पक्का समय कहलाता है और उससे पहले हमेशा हमेशा since लगाते हैं। अब बात करते हैं कच्चे समय की, जिससे पहले For लगता है। देखो यहां पर लिखा हुआ है चार घंटे। अबे भाई कौन से घंटे हैं ये? दो बज रहे थे, तीन बज रहे थे, चार बज रहे थे, बस चार घंटे लिख दिया। यानी यहां पर जो घड़ी में टाइम होता है वो नाम नहीं लिखा उसका, तो ये एक कच्चा समय है। लिखा हुआ है चार साल। अबे कौन से साल थे ये? उन्नीस सौ नब्बे था, दो हज़ार उन्नीस था, दो हज़ार अट्ठारह था, साल का नाम ही नहीं दे रखा बंदे ने, कच्चा समय है ये। लिखा हुआ है कई दिन, कौन सा दिन था ये? सोमवार था, मंगलवार था, बुधवार था, दिन लिख दिया खाली, उसका नाम तो लिख देता। तो यहां पे भी ये भी कच्चा समय। और लास्ट में लिखा हुआ है तीन मिनट, कौन से मिनट थे? पांच बज के तीन मिनट, चार बज के तीन मिनट, कौन से मिनट थे पता ही नहीं चल रहा है। तो ये भी एक कच्चा समय है। तो जहां पर साल, दिन, महीने, घंटा, घंटी, इन सब के नाम ना हो वो पक्का समय, और जिनसे पहले कई या फिर दो तीन चार लग जाए वो कच्चा समय के अंतर्गत आते हैं, और इनसे पहले For लगता है। अब मैं आपको कुछ एग्जांपल्स देकर समझाता हूं। मैं दो घंटे से नाच रहा हूं। अब यहां पर सेंटेंस लिखा हुआ है मैं दो घंटे से नाच रहा हूं। अब इसमें से भी आ रहा है, दो घंटे यानी टाइम भी आ रहा है, तो पक्का पक्का इसमें since या For ही लगेगा। अब सबसे पहले सेंटेंस बना लेते हैं, मैं नाच रहा हूं, लिखेंगे I have been dancing. अब तुम सोचोगे ए हैव बीन क्यों आया, इस एम आर भी तो लगा सकते थे, I am dancing. भाई ग्रामर नाम की भी कोई चीज होती है, थोड़ा टाइम निकाल के टेंस सीख लो। ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस है, टाइम आता है तो वही वाला बनता है। इसके ऊपर वीडियो बनी हुई है, वो देख लेना मेरी। चलो मुद्दे की बात करते हैं। अब लास्ट में लिखा है दो घंटे, since टू आवर्स या For टू आवर्स। तो भाई देखो दो घंटे लिखा हुआ है। अब ये घंटे कौन से हैं, घड़ी में देख के कहूं, देखना दो घंटे बजे या नहीं बजे, तो आप कहोगे दो घंटे ये कौन सा टाइम है। तो यहां पर टाइम का नाम नहीं है, ये ये बस आइडिया है। तो ऐसी कंडीशन में लिखेंगे For टू आवर्स। For इसलिए लगा क्योंकि टू आवर्स एक कच्चा समय है। और अगर मैं बोल दूं मैं दो बजे से नाच रहा हूं, अब देखिए सेंटेंस वैसे का वैसे ही है जैसे ऊपर है, बस दो घंटे की जगह दो बजे लिख दिया। यानी इस बार ऐसा लग रहा है कि since आएगा। चलो बनाकर देखते हैं। सबसे पहले वही सेंटेंस बनाएंगे, मैं नाच रहा हूं, I have been dancing. अब दो घंटे नहीं है, दो बजे हैं। किसी को घड़ी में देखकर कहो देखिए दो बज रहे नहीं बज रहे हैं, तो उसका ध्यान कहां पर जाएगा, दो नंबर पे ही जाएगा और बड़ी सुई बारह पे होगी, तभी तो, तो ये एग्जैक्ट नेम है। और अगर आपको ए सर जी अगर रात के या दिन के तो पता नहीं चल रहा अब, तो भाई इसमें दिन रात का कोई मसला नहीं होता, बस नाम होना चाहिए टाइम का। तो यहां पे दो बज रहे हैं, एग्जैक्ट नेम है, घड़ी में ये नंबर होता है, तो इसीलिए लिखेंगे since टू ओ क्लॉक। तो सेंटेंस बनेगा I have been dancing since two o'clock. बस अब एक दो एग्जांपल्स और लो, मसला क्लियर। वह बचपन से एमबीबीएस कर रहा था। बचपन से? अबे बचपन से कौन एमबीबीएस करता है? अरे Editing वाली Madam इसे ठीक करो, बचपन की जगह इसमें पांच साल लगाओ।
चुपचाप वीडियो बना ले वरना पीछे की जेब में झाड़ू वो लगाऊंगी, मोर बन के घूमेगा पूरे मोहल्ले में सुबह से शाम तक।
चलो भाई, हमें झाड़ू वाड़ू नहीं चाहिए, इसी सेंटेंस को इज्जत से बना लेते हैं। वह बचपन से एमबीबीएस कर रहा है। सेंटेंस बनाएंगे पहले, वह एमबीबीएस कर रहा है। He has been doing MBBS. अब है बचपन से, तो बचपन तो एक एग्जैक्ट टाइम पीरियड का नाम है, क्योंकि बचपन में ही तो बच्चे को बोलते हैं बचपना है इसका, बुढ़ापे में थोड़ी बोल देंगे मेरा थोड़ी बचपना है इस वक्त। तो यहां पे since चाइल्डहुड लगेगा, बचपन को बोलते हैं चाइल्डहुड, पक्का समय है इसीलिए since चाइल्डहुड। और अगर इसी सेंटेंस में मैं बोलूं वह पांच साल से एमबीबीएस कर रहा है, तो सेंटेंस होगा he has been doing MBBS, लेकिन इस बार पांच साल है, अब साल का नाम ही नहीं लिखा, 2005 से कर रहा है, 15 से कर रहा है, कब से कर रहा है, तो यहां पे फाइव इयर्स से पहले लिखेंगे for, he has been doing MBBS for five years. और भाई एंड में since या For के बारे में एक जहर जानकारी और ले लो, आपके काम आएगी। देखो जरूरी नहीं है since या For सिर्फ सेंटेंस के साथ या सेंटेंस के अंदर ही इस्तेमाल किया जाए, बल्कि इसे बिना सेंटेंस के भी सिर्फ और सिर्फ टाइम के साथ भी यूज किया जा सकता है। अब जब भी आप किसी बड़ी सी मार्केट में जाएं तो आप किसी भी पुरानी शॉप के बोर्ड पर नजर मारना, वहां पर लिखा होगा since 1970, since 1980, since Harappa संस्कृति, since मोहनजोदाड़ो, मतलब यह है कि यह दुकान इतनी पुरानी है। अब यहां पर देखिए एक चांदनी चौक की एक शॉप का बोर्ड मैं आपको दिखा रहा हूं, लिखा हुआ है since 1990, मतलब यह है कि यह दुकान 1990 से है। से शब्द इस्तेमाल हुआ फिर से, जैसे कि since या For का हिंदी में अर्थ होता है। अब यहां पे since इसलिए लगा क्योंकि साल का एग्जैक्ट नेम दे रखा है बंदे ने 1990, और अगर हम काउंट करें जैसे 2019 चल रहा है, 1990 मतलब यहां पर 29 साल हो गए। अगर बंदा लिखता 29 इयर्स तो वहां पर since नहीं For का इस्तेमाल होता, For 29 इयर्स। और एक बात और खास मैं आपको राज की बात बताऊं, ये जो पक्का समय होता है ये चलता है, इसके पांव होते हैं, कच्चे समय के पांव नहीं होते। कैसे? यहां पर लिखा हुआ है बंदे ने 1990 पक्का समय है, यानी अगर आप इसे 2020 में देखेंगे तो ये 29 से 30 साल हो चुका होगा। बंदे को बोर्ड बदलने की जरूरत नहीं है, अपने आप ही डेट बढ़ रही है। और अगर ये 29 साल लिखता, कच्चा समय होता, तो 2020 में भी 29, 21 में भी 29, 22 में भी 29, यानी हर साल इसे बोर्ड बदलना पड़ता, 29 साल, 30 साल, 31 साल। तो पक्का समय यानी since वाला समय चलता है, कच्चा समय चलता ही नहीं है। तो भाई ये थी since या For के बारे में एकदम जहर उबाले मारती हुई जानकारी। अब अगर अभी भी कोई डाउट है, कोई शंका है या लघु शंका है तो आप सबका स्वागत है इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में, मुझे बता देना, सवाल ववाल हो तो पूछ लेना। अच्छा, आज जो मैंने पढ़ाया है ये since for वाला टॉपिक, आपको इसी टॉपिक से रिलेटेड कुछ सेंटेंसेस मैंने इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में छोड़े हैं, जैसा कि हमेशा छोड़ता हूं आपका you work. अब वहां जाना और खाली स्थान में since और For भर के आना, सेंटेंस नहीं बनाने, बस भरना है। मैं Like कर कर चेक कर दूंगा, कोई गलती करोगे तो कमेंट में बता दूंगा। और भाई हमेशा की तरह इस वीडियो को Like करके जाना और सभी से प्यारा चुन्ना मुन्ना टुच्चा सा सॉरी Like करा कर जाना।